सूप्रभाद बच्चों, मैं तुलिका मीस और ये आपका हिंदी पेड़ेड है आज हम लोग पेस नमबल 76 और 77 पुनरा वलोकन का अभ्यास करेंगे आप लोगोंने चार शन्युक्त वेंजन पड़ा अक्षा, त्रो, ग्यो, स्रो अक्षा, को और मुर्धन श्रो को जोड़ने से बनता है त्रो, तो और रो को जोड़ने से बनता है ग्यो, जो और यो को जोड़ने से बनता है और स्रो, स्रो, तालव श्रो और रो को जोड़ने से बनता है अब हम लोग पेस नमबल 76 पुन्रावलोकन पढ़ेंगे छत्रिये के लिए अपनी पसंद की ढाल या तलवार बनाकर उसे उपहार में दे इस चित्र में एक गिफ्ट बॉक्स है इस गिफ्ट बॉक्स में आपको तलवार या ढाल दोनों में से एक चीज बनाना है और छत्रिये को गिफ्ट करना है ओके दूसरा कोर्षन है चित्रों के पहले अक्षर पर सही चिन्न का निशान लगाए तो चित्र में आप देख रहे हैं कि पहला चित्र चितिज का है छितिज अक्षर से सुरू होता है और इस चित्र के आगे तीन आप्षन है अक्षर, ड्रो और को तो छित्रिये का पहला अक्षर है अक्षर इसलिए अक्षर में सही का निशान लगाएंगे दूसरा चित्र है त्री फला और यहां पर तीन अप्सन है त्रो, गो, धो त्री फला त्रो अक्षर से सुरू होता है इसलिए त्रो में सही का निसान लगाएंगे तीसरा चित्र है स्रमिक और तीन अप्सन है अक्षर, ग्यो, स्रो तो स्रोमिक का पहला लेटर है स्रो इसलिए स्रो में टिक लगाएंगे चौथा पिक्चर है ग्यानी ग्यानी का पहला अक्षर होता है ग्याओ तो हम लोग ग्याओ स्रो त्रो में से ग्याओ में टिक करेंगे understood अब हम लोग पेज नमबर 77 का पुन्रा वलोकन पढ़ेंगे समान अक्षर से सुरू होने वाले चित्रों को आपस में मिलाएं जिस दो चित्र का पहला अक्षर से मुगा उसी दोनों पिक्चर को आपस में मिलाना है तो पहले साइड के पिक्चर में है छत्रिय, त्रीफला, स्रम, ज्यानकोश और दूसरे साइड के पिक्चर में है त्रीकोन, छितिज, ज्यानी, स्रमिक तो पहले पिक्चर में है छत्रिय और दूसरे साइड के पिक्चर में अक्षर से सुरू होने वाले शब्द हैं छितिज तो इसलिए छत्रिय को छितिज से मिलाएंगे दूसरा पिक्चर में है त्रीफला और दूसरे साइड के पिक्चर में है त्रीकौन तो त्रीफला और त्रीकोन का पहला अक्षर होता है त्रो इसलिए त्रीफला को त्रीकोन से मिलाएंगे तीसरा पिक्चर है स्रम और दूसरे साइट के पिक्चर में स्रो से बनने वाले शब्द हैं स्रमिक तो स्रम को स्रमिक से मिलान करेंगे चौते पिक्चर में है ग्यानकोश और दूसरे साइट के पिक्चर में है ग्यानी तो ग्यानकोश को ग्यानी से मिलान करेंगे क्योंकि ग्यानी और ग्यानकोश का पहला अक्षर होता है ग्योग understood That's all for today, thank you